मौनसून शुरू हो गए थे और अब बारिश रोखी नहीं रही थी गट्टू जिंकी और मम्मी बालकनी में बैठ कर मौसम देख रहे थे मम्मी देखे न कितनी प्यारी बारिश हो रही है मुझे तो बारिश में भीगने का मन हो रहा है हाँ गट्टू तुमने तो बिल्कुल मेरे मन की बात कह दी मुझे भी बहुत मन हो रहा है इस बारिश में भीगने का नहीं बच्चो मौसम बदल रहा है ऐसे में अगर तुम बारिश में भीग गए तो तुम्हें सर्दी हो जाएगी और जुकाम हो जाएगा देखो हर तरफ सर्दी जुकाम ही फैला हुआ है अब आप भी हमारे पसंदीदा टॉइज और तर कर सकते हो www.puntonkid.com से लिंक इस इंते डिस्क्रिप्शन अरे मम्मी प्लीज ना बस हम दस मिनटी भीगेंगे प्लीज हाँ मम्मी हम जल्दी से आ जाएगे बस तस मिनट में खेल कर इतने जल्दी थोड़े न हमें सर्दी जुकाम होगा गट्टू चिंकी सिर्फ एक मिनट भी काफी है जुकाम होने के लिए मेरी बात मान जाओ जिद मत करो मम्मी गट्टू चिंकी को समझाने की बहुत कोशिस करती है लेकिन वो मानते नहीं वो अपने जिद मनवा ही लेते हैं और बारिश में भिगने चले जाते हैं चिंकी मुझे थोड़ी ठंडी लग रही है हाँ गट्टू मुझे भी कुछ कुछ सुकाम जैसा फील हो रहा है अरे बाबा कहीं हमें सर्दी तो नहीं हो गई ऐसे मत बोलो गट्टू ममी से बहुत डाट पड़ेगी हमें अब क्या करेंगे चिंकी ममी तो जानी जाएंगी न कि हमें सर्दी जुकाम हो गया है दोनों आपस में खुसुर पुसुर करी रहे थे कि तभी वहां मम्मे आ जाती है क्या बात है गट्टू चिंकी इतनी धीरे-धीरे क्या बाते कर रहे हो अरे कुछ नहीं ममी कुछ भी तो नहीं सर्दी जुकाम की वज़े से गट्टू का गला खराब हो गया था और उसकी आवाज भारी हो गई थी जैसे उसने मम्मे से बात की मम्मी समझ गई कि उसे जुकाम हो गया है देखा मैंने मना किया था ना बारिश में भीगने से अब हो गई ना सर्दी तुम दोनों को अब क्या करोगे बताओ सारी मम्मी हम दोनों से बहुत बड़ी गलती हो गई हाँ मम्मी हमें आपकी बात मानने चाहिए थी हमने अपनी जित के चक्कर में अपनी तबयत बिगाड ली हाँ गट्टू ऐसे तो हम कल स्कूल भी नहीं जा पाएंगे कल तो मैट्स की एक इंपोर्टन क्लास भी है उसका भी लॉस हो जाएगा थोड़ी सी तेर के मज़े के लिए हमने अपना इतना लॉस करा लिया अरे अरे बच्चो तुम दोनो इतना भी स्ट्रेस मत लो मैं हू न मानते हैं कि तुम दोनों से गलती हो गई है लेकिन अब तुम मुझे प्रामिस करो कि आगे से हमेशा मेरा कैना मानोगे पिर मैं तुम्हें तुम्हारी सर्दी जुकाम का इलाज बताऊंगी प्रामीस ममी लेकिन ममी अब आप जल्दी से हमें बताईए कि हम क्या करें जिससे हमारी तब्याट ठीक हो जाए हाँ ममी प्लीज जल्दी से बताईए ना मुझे बहुत टेंशन हो रही है बच्चो, मैं तुम्हारे लिए अपना सर्दी जुकाम स्पेशल काढ़ा बनाती हूँ जिससे सुभा तक तुम्हारी सर्दी एक दम गायब हो जाएगी क्या सच में मम्मी? ऐसा भी कोई काढ़ा होता है क्या? और क्या चिंकी? मम्मी है तो सब कुछ पॉसिबल है मम्मी की बात सुनके गट्टू और चिंकी राहत की सांस लेते हैं ठीक है मम्मी, फिर तेर किस बात की? आप प्लीज जल्दी से हमारे लिए अपना स्पेशल काढ़ा बना दीजिए न और फिर से सौरी मम्मी, अब हम कभी ऐसे बारिश में भीगने की जिद नहीं करेंगे कोई बात नहीं गट्टू चिंकी, मुझे खुशी है कि तुम दोनों को अपनी गलती का एसास हो गया है बस दस मिनट रुको, मैं फटा फट से तुम्हारे लिए काढ़ा बना कर लेकर आती हूँ इतना कहकर, मम्मी किचन में जाती है और अपना स्पेशल काढ़ा बनाने लगती है थोड़ी देर में काढ़े की खुशबू आने लगती है मम्मी गट्टू चिंकी को काढ़ा लाकर देती है देखो बच्चो, ये काढ़ा थोड़ा सा कड़वा है लेकिन इससे तुम्हारी सर्दी बहुत जल्दी गायब हो जाएगी गट्टू चिंकी खराब टेश की बात सुनके थोड़ा घवराते हैं पर वो हिम्मत करके पूरा काढ़ा पी लेते हैं इसका टेस्ट तो अच्चा नहीं है ममी लेकिन मैंने अपना जुकाम ठीक करने के लिए इससे पूरा खतम कर दिया हाँ ममी मैंने भी अपना पूरा काढ़ा खतम कर दिया ममी की बात सुनने के बात भी गट्टू और चिंकी को टेंशन हो रही थी कि कहीं उन्हें अगले दिन स्कूल में इसना करना पड़ जाए वो दोनों लेट कर बाते कर रहे थे चिंकी तुम्हें क्या लगता है? सुबह तक हमारी तबेर ठीक हो जाएगी न? पता नहीं गट्टू लेकिन मुझे मम्मी पे पूरा भरोसा है अगर उन्होंने कहा है कि उनके स्पेशल काड़े से हमारी तबेर ठीक हो जाएगी तो फिर हो ही जाएगी हाँ चिंकी चलो फिर इंतजार करते हैं मम्मी के काड़े के मैजिक का फिर दोनों सो जाते हैं और सुबा सुबा मम्मी दोनों को उठाने आती है गट्टू चिंकी उठो बेटा आओ मेरे पास देखो तो तुम्हारे तब्याद कैसी है? मम्मी एक एक कर दोनों को चेक करती है और फिर रहत की सांस लेती है तुम दोनों को कैसा फील हो रहा है अब? मम्मी मुझे तो पहले से बहुत बेटर फील हो रहा है हाँ मम्मी मुझे भी मेरी तबियात एकदम ठीक लग रही है अब हम दोनों आराम से स्कूल जा पाएंगे वाओ मम्मी आपका मैजिकल काड़ा तो कम्माल का था एक ही रात में हमारी सारी सर्दी गायब हो गई हाँ बच्चो मम्मी ऐसे ही मैजिक करती है अपने बच्चो के लिए चलो अब तुम दोनों जल्दी से रेड़ी हो जाओ और स्कूल जाओ अब तुम आराम से अपनी मैज्स क्लास अटेंड करना तीक है? हाँ ममी